आलोक जी, ये जो राशिद भाई जो सवाल सवाल उन्होंने खड़ा किया है, क्या आप आपको लगता है कि अगर कोई अध्यक्ष बन जाएगा तो पाँच साल तक रहेगा? लेकिन अगर उसके पास अपनी पॉलिटिकल कैपिटल कैपिटल नहीं होगी, देश में चुनाव तो नेहरू गांधी परिवार के नाम पर ही लड़ा जाएगा।
ये कहीं लिखा हुआ है क्या कि देश में चुनाव गांधी नेहरू परिवार के नाम पे ही लिखा जाएगा?
ऐसा Congress वाले सोचते हैं, मैं इसलिए ये बात कह रहा हूँ।
ठीक है, Congress वाले सोचते हैं तो ये Congress वाले सही सोचते हैं ये भी कहीं लिखा हुआ नहीं है। हो सकता है Congress वाले गलत सोच रहे हैं और पिछले दस साल तो कम से कम हम लोग अब देख चुके हैं कि Congress अपने सोचने को गलत साबित कर चुकी है और लगातार करती जा रही है। राहुल गांधी ने अगर एक बार कह दिया कि मैं नहीं बनना चाहता हूं, इसके बावजूद लोग लगे हुए हैं कि नहीं साहब राहुल जी, राहुल जी, राहुल जी, राहुल जी नहीं तो प्रियंका जी, और प्रियंका जी भी नहीं तो फिर सोनिया जी। दूसरी तरफ उसी Congress में एक जी ट्वेंटी थ्री खड़ा है जिसका एक नेता परसों इस्तीफा देता है, एक नेता आज इस्तीफा देता है कि मेरा अपमान हो रहा है। अरे भाई, इतना मान अपमान की चिंता है। उसके एक हमारे मित्र प्रवक्ता पार्टी छोड़ के बाहर चले गए, लेकिन लगातार Congress के पक्ष में धुआंधार बैटिंग कर रहे हैं और बता रहे हैं कि Congress का होना क्यों जरूरी है। अगर Congress का होना इतना जरूरी है तो जो तर्क भारतीय राष्ट्रीय Congress के या भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के नेताओं ने अंग्रेजों के सामने रखा था, वो तर्क आपके अंदर वो आत्मिक बल क्यों नहीं है कि वो तर्क लेके आप आ जाएं? जब उन्होंने कहा था कि अंग्रेज चले जाएंगे तो हिंदुस्तानी शासन नहीं चला पाएंगे, तो गांधी नेहरू परिवार नहीं रह जाएगा तो Congress नहीं चलेगी। अगर गांधी नेहरू परिवार नहीं रहेगा और Congress नहीं चल पाएगी तो फिर ऐसी Congress को चलने की क्या आवश्यकता है? वो कौन लोग हैं जो Congress, जो गांधी नेहरू परिवार से लटक कर ही अपनी राजनीति करना चाहते हैं और साथ में यह भ्रम भी देना चाहते हैं कि हम एक बड़ी भारी लोकतांत्रिक पार्टी, लोकतांत्रिक संगठन चला रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी के अंदर के जो कॉन्ट्राडिक्शंस हैं उन पे बहुत, उन पे कई किताबें लिखी जा सकती हैं, उन पे हम लोग महीनों चर्चा कर सकते हैं। लेकिन Congress पार्टी के अंदर ये सवाल क्यों नहीं है? राहुल गांधी अगर ईमानदारी से चाहते थे कि वो नेता न बने, ये विकल्प उनके सामने हमेशा खुला था कि वो एक कहते कि ठीक है, मैं चुनाव नहीं लड़ूंगा, मैं चुनाव नहीं लड़ना चाहता हूं, मैं इस पार्टी का हितैषी हूं, मैं इस पार्टी के लिए काम करना चाहता हूं, मैं जाऊंगा। और मैं इस तर्क में नहीं हूं कि राहुल गांधी एक राष्ट्रीय यात्रा क्यों नहीं कर सकते हैं, वो बिना किसी पद पर रहे हुए भी कर सकते हैं, पार्टी अगर उनको इजाजत दे देती है, और लोग करते रहे हैं। लेकिन उसके साथ वो ये कर सकते थे, वो अध्यक्ष के पद से हट रहे थे, वो कहते कि मैं अब चुनाव का आयोजन करूंगा, मैं इस चुनाव का आयोजक होऊंगा, मैं आपको इस बात का भरोसा दिलाता हूं कि खुले मन से अपने नॉमिनेशन भरिए। और अध्यक्ष का नॉमिनेशन भरने का नंबर आशुतोष बहुत देर में आता।
आप पहले इस देश में घूमते, जैसी भारत यात्रा आप कर रहे हैं, ऐसी भारत यात्रा करते, कहते कि अपनी-अपनी जिला कमेटियाँ चुनिए, अपने-अपने शहर कमेटियाँ चुनिए, अपने राज्यों की कम-, इनमें से राज्यों की कमेटियाँ चुनी जाएँ और उसके बाद ये सब जो चुने हुए जमीन पर पकड़ वाले लोग आए, ये अपने बीच में से अध्यक्ष चुने। उस प्रोसेस को करने से कौन रोक रहा है आपको? हम और आप दोनों जानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी के अंदर जो चलता है वो आडंबर है, लेकिन उन्होंने एक फॉर्मुलेशन बनाया हुआ है जिसको वो सीना तान के कहते हैं, देखिए हमारी पार्टी में एक चाय वाला प्रधानमंत्री बन सकता है, एक मामूली कार्यकर्ता अध्यक्ष बन सकता है, एक मामूली कार्यकर्ता मंत्री बन सकता है। महात्मा गांधी की परंपरा से आने वाली कांग्रेस पार्टी आज क्या दिल पे हाथ रख के कह सकती है? मुझे नहीं लगता है। वहाँ जो लोग भी हैं, जैसे भी हैं, वो वो ये ये शिद्दत दिखा नहीं रहे हैं, उनके अंदर ये आत्मविश्वास दिख नहीं रहा है और यही वजह है कि वो बार-बार राहुल गांधी को इस दुविधा में डालते हैं। राहुल गांधी पिछले 2-3 सालों में आप देखिए, राहुल गांधी ने इस देश का हर जरूरी मुद्दा उठाया है। ये कहने के बावजूद कि मैं प्रधानमंत्री नहीं बनना चाहता हूँ या मैं पार्टी का अध्यक्ष नहीं बनना चाहता हूँ, क्या वो अपनी जिम्मेदारी से पीछे हटे हैं? इसके बावजूद विपक्ष ने लगातार उन पर किस बात का इल्जाम लगाया कि आप छुट्टी चले जाते हैं। उस छुट्टी चले जाने के इल्जाम पर उनकी पार्टी से कितने लोगों ने खड़े होकर राहुल के साथ अ, अ, जो है कंधे से कंधा मिला के बात किया, डिफेंड किया। तो राहुल गांधी एक ऐसे सेनापति हो गए हैं जिनको एक बड़ी भारी रियासत मिल गई है, लेकिन फौज उनके पीछे खड़ी नहीं है। उस फौज में सेनापति हैं, सब अपनी अपनी तरफ खींचना चाहते हैं, तो वो दुविधा है।
ठीक है आलोक, बट बिल्कुल।
इस दुविधा में, और मुझे लगता है कि राहुल गांधी को दुविधा से मुक्त होना चाहिए। वो अगर अब इस पार्टी का नेतृत्व नहीं करना चाहते हैं तो उन्हें अपने को एक कड़े रिजॉल्व के साथ किनारे होना चाहिए कि मैं नहीं करूँगा, आप पार्टी रखिए, डुबा दीजिए, मुझे कोई लेना देना नहीं। लेकिन ये परिस्थिति हो पाएगी, इसमें बड़ी शंका है, क्योंकि फिर लोग कहते हैं ठीक है तो अब सोनिया जी, क्योंकि लोग अपना नाम खुद लेना नहीं चाहते हैं और ये परिवार जाने क्यों एक ऐसी व्यवस्था नहीं बनाना चाहता है जिसमें आपकी पार्टी में एक तरीका बन जाए, प्रोसेस बन जाए कि इलेक्शन हो, लोग आगे निकल के आए।
आलोक
निकलते थे, ऐसा नहीं है कि इस पार्टी में लोग नहीं निकलते थे। इंदिरा गांधी जैसी प्रभावी नेता के सामने भी लोग निकलते थे। उस वक्त भी आप इस देश में तमाम नेता थे कांग्रेस के जो जमीन से निकले हुए खड़े हुए दिखाई पड़ते थे। अब क्या है, जो थोड़ा सा निकलता दिखता है उसको भारतीय जनता पार्टी इनकी नर्सरी से उठा के अपने यहाँ ले जाके अपनी क्यारी में लगा लेती है।
सत्य हिंदी का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।